हेलो दोस्तों, मैं swapnil rege और iso 9001 की series में आज हम बात करेंगे क्लॉज नंबर 8.2। इस क्लॉज का टॉपिक है requirements for products and services. देखिए दोस्तों, यदि मुझे ये पता करना है कि आप लोगों की requirement क्या है, आप लोगों की क्या requirement है, आप लोग क्या चाहते हैं, तो इसके लिए बड़ा ज़रूरी है कि मेरे पास कुछ इंफॉर्मेशंस हो, है ना। जब तक मेरे पास इंफॉर्मेशन नहीं होंगी तब तक मैं ये इंश्योर नहीं कर सकता कि आपकी रिक्वायरमेंट्स क्या है। तो रिक्वायरमेंट्स पता करने के लिए इंफॉर्मेशन का होना बड़ा ज़रूरी है। विदाउट इंफॉर्मेशन हमें रिक्वायरमेंट्स पता नहीं चलेंगी। product हो या सर्विस हो, जब तक उसके रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है तो रिक्वायरमेंट्स पता नहीं चल सकेंगी। ठीक है, यानी आप क्या चाहते हैं, आप किस तरह का product चाहते हैं, या आप किस तरह की सर्विस चाहते हैं, या आप किस तरह का क्वालिटी चाहते हैं, है ना, ये सारी चीज़ें तब पता चलती है जब हमें इंफॉर्मेशन मिले। इंफॉर्मेशन ही वो तरीका है जिससे हमें रिक्वायरमेंट्स के बारे में जानकारी मिलेगी। अब इंफॉर्मेशन कैसे मिलेगी? अगर मैं बात करता हूं इंफॉर्मेशन की, तो इंफॉर्मेशन कैसे मिलेगी? इंफॉर्मेशन के लिए बड़ा जरूरी है कि कम्युनिकेशन किया जाए। कम्युनिकेशन जब होगा तब हमें इंफॉर्मेशन मिलेगी, और ये कम्युनिकेशन ही वो तरीका है, वो मॉड है जिसके जरिए हमें इंफॉर्मेशन मिलती है। और कम्युनिकेशन के लिए कई सारे मॉड हो सकते हैं, कई सारे तरीके हो सकते हैं जिनके थ्रू कम्युनिकेशन किया जाता है। बेसिक हमारा जो फंडामेंटल, जो हमारी जो उद्देश्य, हमारा जो प्रिंसिपल है, जो हमारा एम है, वो यही है कि किसी भी तरह से इंफॉर्मेशन हमें निकालनी है, और ये इंफॉर्मेशन निकालनी है requirement के लिए, और इसके लिए हम करते हैं कम्युनिकेशन। ठीक है, अगर आप यूट्यूब देखें, यूट्यूब में कमेंट का सेक्शन रहता है, और कमेंट के बारे में क्यों कहा जाता है कि कमेंट करिए? कमेंट करने का मेन पर्पस ये होता है कि उसके ज़रिए इंफॉर्मेशन मिलती है। हम आपसे डायरेक्ट बातचीत हमारी नहीं होती है, इस यूट्यूब चैनल के ज़रिए, इन वीडियोस के ज़रिए हम आपसे संपर्क में आते हैं, आपसे हमारा कम्युनिकेशन, आपसे हमारा कॉन्टैक्ट होता है। अब हम यदि ये चाहते हैं कि आपसे आपकी रिक्वायरमेंट्स के बारे में जानें तो हमें इंफॉर्मेशन चाहिए, और वो इंफॉर्मेशन हमें तब मिलती है जब आप हमें कमेंट करके बताते हैं। ठीक है, कई दफ़ा हम हमारा व्हाट्सअप नंबर भी देते हैं, उसका पर्पस भी यही होता है कि हमें इसके ज़रिए ये पता चलता है कि आप बेसिकली चाहते क्या हैं, और वो इन्फॉर्मेशन हमें मिलती है, और फिर उसे एज ए इनपुट यूज़ करते हुए हम अपने वीडियोज़ में उन्हें रिप्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं, उन्हें मेंशन करने की कोशिश करते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि कम्युनिकेशन होना चाहिए। अब ये कम्युनिकेशन किससे हो रहा है? ये कम्युनिकेशन कस्टमर से हो रहा है, क्योंकि हम काम किसके लिए कर रहे हैं? कस्टमर के लिए काम कर रहे हैं।
तो अब requirement for product and services की जब भी बात होगी तो सबसे पहला मुद्दा आएगा customer communication का, और यही पहला क्लॉज है 8.2 में जिसकी बातें कही गई हैं। तो अब हम सबसे पहले इस क्लॉज को देखते हैं। ये क्लॉज है 8.2.1 customer communication. सबसे पहले हम इसी क्लॉज को समझते हैं। तो देखिए दोस्तों, क्लॉज है 8.2.1 customer communication. हमने सबसे पहले यही बात कही कि हमें product और services की requirement के लिए इंफॉर्मेशन चाहिए और उसके लिए हम कस्टमर से कम्युनिकेशन कर रहे हैं। तो customer communication में जो सबसे पहली चीज इन्वॉल्व होगी, जो चीज सबसे पहले आएगी, जो शामिल होगी, वो होगी information. Information for product and services, यानी जो भी आपका product और services हैं, या आप product लेना चाह रहे हैं या सर्विस लेना चाह रहे हैं या दोनों लेना चाह रहे हैं, उसके रिगार्डिंग जो भी जानकारियां हैं वो आपको दी जाएं। जब आप एज अ सप्लायर काम कर रहे हैं, एज अ वेंडर काम कर रहे हैं और आपका कोई कस्टमर है, तो आपको उससे इंफॉर्मेशन लेना है product और services के रिगार्डिंग। सबसे पहली चीज customer communication में ये इंक्लूड होती है। दूसरी चीज आती है, आपको इंक्वायरी करना है। इंक्वायरी करना है आपको। इंक्वायरी का मतलब क्या हो गया? पूछताछ। अगर हम सिंपल सा मतलब निकालें तो पूछताछ। और ये पूछताछ किस चीज के संबंध में होगी, ये किस किस चीज के बारे में आपको पूछताछ करनी, किस चीज के बारे में आपको इंक्वायरी करनी है। तो ये इंक्वायरी आपको करना है product और services के रिगार्डिंग। आप पूछताछ करेंगे, आप जानकारी लेंगे क्या उसमें ज़रूरतें हैं, क्या चीज़ें हैं, क्या शामिल करना है, क्या नहीं शामिल करना है, किस किस तरह से काम करना है, ये सारी इस तरह से जो छोटी मोटी चीज़ें होती है, इन चीज़ों को लेकर आपको इंक्वायरी करना है, पूछताछ करना है। कॉन्ट्रैक्ट और ऑर्डर के बारे में भी आपको करना है, कॉन्ट्रैक्ट है या ऑर्डर है, ठीक है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकता है, कई बार ऐसा हो सकता है कि पूरा का पूरा प्रोजेक्ट आपको मिल जाए, ठीक है, कस्टमर की जो requirement है वो पूरे प्रोजेक्ट को लेकर हो, तो आप उसको लेकर कम्युनिकेशन कर सकते हैं। या ये हो सकता है कि सिर्फ ऑर्डर मिल रहा हो, कोई ऑर्डर मिल रहा हो छोटा सा, है ना। ये हो सकता है कि पर डे की बेसिस पर आपको ऑर्डर मिलता हो, पर डे अर्ली मॉर्निंग आपको कॉल आ जाता हो या मेल आ जाता हो कि आज का यह ऑर्डर है, इतना काम आपको करना है। या ये हो सकता है कि 4 दिन पहले आपको पता चल जाता हो कि हमें अब क्या बनाना है, क्या ऑर्डर है, तो इसको लेकर भी आपको कम्युनिकेशन करना है। दो चीज़ें तो ये हो गई। इसके बाद जो अगली चीज़ आती है कस्टमर फीडबैक, मतलब आपका कस्टमर आपकी services से कितना खुश है, कितना संतुष्ट है, ये आपको इस कम्युनिकेशन में इंक्लूड करना है। आपको पता करना है कि आपका कस्टमर आप जो उसे टाइम पे डिलीवरी दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं, इस चीज़ को लेकर क्या सोचता है। आप जो क्वालिटी बनाकर उसे दे रहे हैं उस चीज़ को लेकर वो क्या सोचता है, उसका क्या फीडबैक है। आपने जो मार्केट के कंपेरेटिवली आपने जो प्राइस दिया है उसको लेकर वो क्या सोचता है, उसको लेकर आपको उससे फीडबैक लेना है।
आपके यहाँ पे काम करने वाले लोगों का एटीट्यूड कैसा है, उनका बिहेवियर कैसा है कस्टमर के साथ, कस्टमर के प्रति, उसको लेकर आपको फीडबैक लेना है। तो कस्टमर फीडबैक, इसको लेकर भी आप कम्युनिकेशन करेंगे। और इसके अलावा कस्टमर कंप्लेंट्स, CC हम लिख देते हैं इसे, क्योंकि कंप्लेंट भी बहुत कम्युनिकेशन का एक अच्छा तरीका होता है। हमारे यहाँ कहते हैं कि शिकायत से ही सुधार होता है, ठीक है। तो ये कंप्लेंट कहीं ना कहीं आपके लिए बड़ी पॉजिटिव होती है। जब तक आपको कंप्लेंट्स नहीं मिलेंगी, जब तक आपको शिकायतें नहीं मिलेंगी, जब तक आपको पता नहीं चलेगा कि आप में क्या ड्रॉबैक है, आप में क्या खामियां हैं, आप अपने आप को डेवलप नहीं कर सकते। जैसे हम खुद बताएं, हमें हमारे कुछ व्यूअर्स हैं, उन्होंने कई अच्छी ऐसी कंप्लेंट्स भी कह सकता हूँ, लेकिन मैं उन्हें कंप्लेंट नहीं कहूँगा, पर उनसे हमें फ़ायदा हुआ, उनसे हमने कुछ अपने आप में इम्प्रूवमेंट किया। तो ऐसी कमेंट्स भी फ़ायदेमंद होती हैं। तो कस्टमर कंप्लेंट भी कहीं ना कहीं एक फैक्टर है जिसको लेकर आपको कम्युनिकेशन करना चाहिए, ठीक है। चौथी चीज़ जो इसमें आती है वो आती है कस्टमर प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग। देखिए, कस्टमर प्रॉपर्टी एक बहुत बड़ी चीज़ होती है। कस्टमर की कई दफ़ा आपके यहाँ पर कोई चीज़ें आप इस्तेमाल करते हैं, कई दफ़ा कस्टमर आपसे ये कहता है कि ये मशीनें हैं, मैं आपको दे रहा हूँ, आपके ऑर्गेनाइजेशन में लगाइए और मेरा काम करिए। वो मशीन लगी आपके प्लांट में, आपके प्रीमाइसेस में है, लेकिन वो प्रॉपर्टी कस्टमर की है। कई दफ़ा कस्टमर के जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं मेजरिंग या मॉनिटरिंग करने के लिए, वो इंस्ट्रूमेंट कस्टमर के होते हैं, लेकिन यूज़ आपके प्लांट पे होते हैं, आपके प्रीमाइसेस में होते हैं, तो वो कस्टमर की प्रॉपर्टी है। अब उस कस्टमर की प्रॉपर्टी को हैंडल करना एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। कैसे उसे हैंडल किया जाएगा, इस चीज़ को लेकर भी आपको अपने कस्टमर से कम्युनिकेशन करना है। अब हैंडल में क्या मतलब हो गया, क्या क्या चीज़ आ गई, हैंडल का मतलब क्या हुआ? अब आप सोच सकते हैं हैंडल से क्या मतलब हो गया। अब जैसे मान लीजिए कस्टमर ने आपको माइक्रोमीटर दिया, वर्नियर दिया, ठीक है, मॉनिटरिंग, मेजरिंग रिसोर्सेस, इक्विपमेंट्स आपको उसने दिए। अब उसका कैलिब्रेशन कैसे होगा, कौन करेगा, कस्टमर करेगा या आप करेंगे? मशीन है तो मशीन का मेंटेनेंस कौन करेगा, कस्टमर करेगा या आप करेंगे? इस चीज़ को लेकर, इस रिक्वायरमेंट को लेकर भी आपको कम्युनिकेशन कर लेना चाहिए। इसके बाद जो अगली एक और चीज़ आती है वो आती है कंटिजेंसी को लेकर। कंटिजेंसी का मतलब होता है in case of any emergency. जब भी कोई इमरजेंसी आ जाती है तो आप उसके रिस्पेक्ट में एक प्लान तैयार करके रखते हैं, एक अल्टरनेटिव तैयार करके रखते हैं। इसे कंटिजेंसी एक्शन कह सकते हैं, कंटिजेंसी प्लान कह सकते हैं। इस चीज़ को लेकर भी आपको कस्टमर से कम्युनिकेशन कर लेना चाहिए, क्योंकि यदि किसी कारण से प्रोडक्शन सफ़र होता है, प्रोडक्शन रुकता है, प्रोडक्शन में कोई रुकावट आती है, तो उस केस में हम क्या करेंगे। मान लीजिए रॉ मटेरियल को लेकर कोई शॉर्टेज आ गया, ठीक है, ऐसी कोई कंडीशन बन सकती है कि रॉ मटेरियल को लेके अचानक से शॉर्टेज आ जाए, तो उस केस में क्या कंटिजेंसी ली जाएगी। मान लीजिए कोई मशीन है, जो मेन मशीन है, उसी मशीन में अगर कोई प्रॉब्लम आ गई तो क्या उसके अल्टरनेटिव उसका क्या अवेलेबल रहेगा, क्या एक्शन लिया जाएगा, क्या काम होगा, उस केस में क्या एक्शन ले सकते हैं, इसको लेकर भी आपको अपने कस्टमर से कम्युनिकेशन करना है। तो पहली जो चीज़ आती है requirement for product and services में customer communication की, उसमें इन चीज़ों को आपको इंक्लूड करना है। और जब ये चीज़ें आपको पता चल गई, आपने कस्टमर से कम्युनिकेशन किया है, जब कस्टमर से कम्युनिकेशन हो गया requirements को लेकर, अब आपको requirements को डिटरमाइन करना है, requirements को पता करना है, और वो है क्लॉज नंबर 8.2.2। अब हम उसे डील करते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे clause 8.2.2 determining the requirements for products and services. दोस्तों अभी हमने बात करी customer communication की, अब हम बात करेंगे कि product और services से जुड़ी हुई requirements को पता करना है। अब हम इस चीज़ को समझते हैं। तो जब भी आप product और services की requirement को पता करने की बात करते हैं तो आपको इसमें सबसे मेन जिस चीज़ को इंक्लूड करना चाहिए, जिस चीज़ को इंश्योर कर लेना चाहिए कि क्या आपने इस चीज़ को पता कर लिया, इस चीज़ को डिटरमाइन कर लिया है, तो वो होती है लीगल requirements. यानी किसी भी product या services से जुड़ी हुई अगर कोई लीगल requirement है तो आप इस चीज़ को पता कर लें। ये बड़ा ज़रूरी है कि आपने उस product या services से जुड़ी हुई अगर कोई लीगल requirement है तो उसे पता करा है या नहीं, उसे डिटरमाइन किया है या नहीं, ये बड़ा ज़रूरी है। आपको सारी चीज़ें बता दी जाएंगी कि ऐसे बनाना है, ये मेजरमेंट होगा, ये स्पेसिफिकेशंस होंगे, ये सारी चीज़ें ज़रूरी है, ये टेस्ट करना है और बहुत सारी बातें। लेकिन उसके अलावा जिस चीज़ को आपको इंश्योर कर लेना चाहिए वो है लीगल requirements. क्या उस पर्टिकुलर product को लेकर या उस पर्टिकुलर सर्विस को लेकर कोई लीगल requirements जुड़ी हुई है, कोई स्टेचुटरी या रेगुलेटरी requirement जुड़ी हुई है, इस चीज़ को आप इंश्योर कर लें। सबसे पहली चीज़ तो ये है। इसके बाद जो अगली चीज़ आती है वो ये आती है कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन की क्या उससे कोई जुड़ी हुई requirement है, क्या आपकी ऑर्गेनाइजेशन को ही उससे कुछ requirement नज़र आती है कि इस चीज़ को लेकर हमें कोई requirement हो सकती है, है ना। कहने का मतलब यह है कि मान लीजिए आपसे कस्टमर ने कह दिया कि आप ये product बनाएंगे और इसमें आपको ये काम करना है। अब सपोज आपके पास उस पहली जो प्रोसेस है, मान लीजिए दो प्रोसेस में वो product तैयार हो रहा है। अब पहली प्रोसेस के लिए जो कुछ भी ज़रूरी चीज़ें हैं, मशीनरी, इक्विपमेंट, सब कुछ, लेब वगैरह सब आपके पास अवेलेबल है, लेकिन जो प्रोसेस 2 है इसमें आपके पास कुछ कमियां हैं, तो आप पता करें कि उस चीज़ से जुड़ी हुई आपकी ऑर्गेनाइजेशन की कोई requirement है क्या, ये चीज़ भी इंश्योर हो जानी चाहिए, ये बड़ी ज़रूरी है। वरना आप बात कर लें, सारी चीज़ें तय हो जाए और पता चले कि फाइनली वो जो मेन चीज़ थी वो आपके पास अवेलेबल थी ही नहीं, है ना। तो ऐसी ऑड सिचुएशन ना जब बना पैदा हो जाए, इस चीज़ के लिए आप इस requirement का भी पता कर लें। और इसके बाद जो एक और चीज़ आपको इंश्योर कर लेना चाहिए वो है क्लेम्स।
अगर कोई क्लेम वाली चीज़ है, कोई कंडीशन है, कोई requirement है, तो वो भी आप इंश्योर कर लें इस requirement को पता करते समय। यानी क्लेम को लेकर अगर कोई रिक्वायरमेंट्स है तो अपने कस्टमर से इस चीज़ को भी आप पता कर लें, इस चीज़ को भी क्लियर कर लें। तो ये कुछ चीज़ें हैं जब आप बात करते हैं डिटरमाइनिंग की, रिक्वायरमेंट्स को डिटरमाइन करने की इस क्लॉज में। अब पहले आपने कम्युनिकेशन कर लिया, फिर आपने डिटर्मिनेशन कर लिया, अब जरूरी है कि आप रिव्यू कर लें। अभी याद रखिए, आपने ऑर्डर लिया नहीं है, अभी आपने अपनी तरफ से कोई कमिटमेंट नहीं किया है, अभी सिर्फ बातचीत चल रही है, चीज़ें पता चली है क्या करना है, कैसे करना है। अभी तक ऑफिशियली आपकी तरफ से कोई कमिटमेंट नहीं किया गया है, आपने हाँ नहीं कही है कि हम ये काम आपका करने वाले हैं। तो उसके पहले, कमिटमेंट करने से पहले ज़रूरी है कि आप सारी requirement और product को लेकर, product और services की requirement को लेकर एक बार रिव्यू करें। तो अगला क्लॉज है रिव्यू का, अब हम उसे देखते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे clause 8.2.3 जो है review of requirements of product and services, यानी product और services की requirement का रिव्यू करना है अब आपको। तो रिव्यू आप कैसे करेंगे, ये सारी बातें clause 8.2.3.1 में बताता है आपको स्टैंडर्ड। और ये कहता है कि आप पहले तो आपकी जो टीम है, जो आपकी कोर टीम है, जो आपकी मैनेजमेंट की टीम है, जिसके पास ये सारी अथॉरिटी है, वो सब लोग बैठेंगे और रिव्यू करेंगे। और किस चीज़ पर रिव्यू करेंगे? requirement को लेकर। तो इसमें जो सबसे पहली चीज़ आपसे वो कहता है कि जो भी कस्टमर की स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स हैं इनको लेकर आप रिव्यू करें। मतलब आपके लोग बैठे और कस्टमर की जो भी स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स हैं उनको लेकर रिव्यू करें कि क्या आप इसे कर सकते हैं या नहीं कर सकते, क्या इसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम आ सकती है जिसमें जो हम नहीं कर सकते, क्या कोई ऐसा इशू रेज हो सकता है जिसको हम फुलफिल नहीं कर पाएंगे, उसको हम सॉर्ट आउट नहीं कर पाएंगे। तो कस्टमर की स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स को लेकर, जिसे हम CSR कह रहे हैं, इसको लेकर आपको रिव्यू मीटिंग में डिस्कस करना है। इसके अलावा डिलीवरी या पोस्ट डिलीवरी को लेकर अगर कोई एक्टिविटी की बात कही गई है, पोस्ट डिलीवरी को लेकर या डिलीवरी को लेकर कोई एक्टिविटी कही गई है, जो जनरली जिसे हम PDI कहते हैं, प्री डिस्पैच इंस्पेक्शन वगैरह कुछ करने की बातें कही गई है, या कोई डिलीवरी को लेकर कि कैसे डिलीवरी की जाएगी, क्या कोई पैकिंग को लेकर कोई स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स की बातें कही गई हैं, तो उनको भी लेकर आप रिव्यू कर लें। यदि कस्टमर ने कहा है कि जो उसका product है वो एक खास तरह की पैकिंग में आना चाहिए, तो क्या आप उसे फुलफिल कर सकते हैं। इसके अलावा पोस्ट डिलीवरी से मतलब ये हो गया कि आपसे ये कहा गया कि उसके पहले आपको किसी तरह का कोई इंस्पेक्शन करना है, या डिलीवरी होने से पहले और जो कस्टमर है उसकी ऑर्गेनाइजेशन से एक बंदा आएगा और वो कंफर्मेशन देगा कि पीस ओके या नहीं ओके, product ओके या नहीं ओके।
तो इस तरह की अगर कोई एक्टिविटी है और आप उसको लेकर क्या सोचते हैं या उसे फुलफिल कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, इसको लेकर आपको अपनी रिव्यू मीटिंग में बातचीत करना है, डिस्कस करना है। इसके बाद जो दूसरी चीज़ आती है वो आती है लीगल रिक्वायरमेंट्स को लेकर। अगर कोई लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं, जैसे अभी हमने बात करी थी, वो लीगल रिक्वायरमेंट्स को लेकर भी आपको रिव्यू मीटिंग में डिस्कस करना है, उसे भी आपको अपनी रिव्यू मीटिंग में उस मुद्दे को उठाना है। इसके बाद जो अगली चीज़ है आपकी ऑर्गेनाइजेशन की जो रिक्वायरमेंट्स हैं, जैसे हमने बात कही थी अभी पहले भी हमने ये बात, अभी जो 8.2.2 में हमने ये बात कही कि आपके ऑर्गेनाइजेशन की भी उस चीज़ को लेकर कोई रिक्वायरमेंट्स हो सकती हैं, उसको लेकर भी आप रिव्यू कर लें। इसके अलावा क्या होता है, कई बार कस्टमर आपसे नहीं कहता, कस्टमर ने आपसे कोई रिक्वायरमेंट्स ऐसी होंगी जो नहीं कही होंगी, लेकिन आपको पता है कि इस काम को करते समय इस रिक्वायरमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, ये चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, तो उस चीज़ को भी आपको अपनी रिव्यू मीटिंग में डिस्कस करना है, उसको भी आपको रिव्यू करना होगा, है ना। ऐसी कई चीज़ें हो सकती है जो आपसे कस्टमर ने नहीं कही, लेकिन जब आपने उस चीज़ को देखा तो आपको पता चला कि इस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी, ये मुझे रिक्वायर्ड होगा, तो ऐसी किसी रिक्वायरमेंट को भी आपको अपनी रिव्यू मीटिंग में उठाना है, उसे भी आपको डिस्कस करना है। इसके बाद जो अगली चीज़ आ जाती है वो बड़ी महत्वपूर्ण है, बड़ी इंपॉर्टेंट है कि मान लीजिए पहले कस्टमर ने कुछ और बात कही, जब आप उससे कम्युनिकेशन कर रहे थे तब उन्होंने कुछ और बात कही, लेकिन जब ऑर्डर आया, जब कॉन्ट्रैक्ट आपको मिला तो आपने देखा रिक्वायरमेंट अलग है। यानी जब कम्युनिकेशन हो रहा था तब तो कुछ और बातें चल रही थी, और जब आपके हाथ में कॉन्ट्रैक्ट आया या ऑर्डर आया या मेल आया, कागज आया, तो आपने देखा रिक्वायरमेंट अलग हो गई। तो ऐसे किसी भी मामले को आपको रिव्यू मीटिंग में उठाना है। अभी हमने साफ साफ बात कही, आपने कमिटमेंट नहीं किया है, आपका कम्युनिकेशन हुआ, आपने रिक्वायरमेंट्स पता कर ली 8.2.1 और 8.2.2, अब आप रिव्यू करेंगे, अभी तक आपने कोई कमिटमेंट नहीं किया है। तो पहले कुछ और बात हुई, कॉन्ट्रैक्ट मिलने पर, ऑर्डर आने पर, अभी आपने सिग्नेचर नहीं किया है, सिर्फ आपके पास आया है और आपने देखा कि ये तो अलग है, जो बातचीत चल रही थी उससे तो ये अलग निकला, तो इस चीज़ को भी आपको अपनी रिव्यू मीटिंग में डिस्कस करना है, वहां पे इस मुद्दे को उठाना है। अगली बात जो इसमें कहता है इस क्लॉज में, वो ये भी कहता है कि ऐसे किसी भी मैटर को सॉर्ट आउट कर ले, ऐसे किसी भी मैटर को आपको रिजॉल्व कर लेना है, उसका सॉल्यूशन ढूंढ लेना है, क्योंकि ये समस्याएं नहीं आना चाहिए। ठीक है, तो आपसे इस क्लॉज में इतनी बात कहता है। और इसके बाद जो अगला क्लॉज है, इसी में क्लॉज है 8.2.3.2, इसमें वो आपसे सिर्फ ये कहता है कि आपको रिकॉर्ड रखना है। आप जो भी बातचीत कर रहे हैं उसका रिकॉर्ड रखें, जो आपके पास कॉन्ट्रैक्ट आ रहा है, जो ऑर्डर आ रहा है उसका रिकॉर्ड रखें, जो कुछ भी रिव्यू मीटिंग में आपने डिस्कस किया, जिसे आप मिनट्स ऑफ मीटिंग कहते हैं, उसका आपको रिकॉर्ड रखना है। जिसे जनरली सिंपल लैंग्वेज में मिनट्स कहा जाता है, मिनट्स ऑफ मीटिंग कहा जाता है, उसको आपको रखना है। और प्लस जो भी कॉन्ट्रैक्ट या रिकॉर्ड से जुड़ी हुई, ऑर्डर से जुड़ी हुई जो भी आपके पास चीज़ें हैं उनका आपको रिकॉर्ड रखना है। 8.2.3.2 में इतनी बात हो रही है। अगला जो क्लॉज है 8.2.4, इसमें अब ये बात कही जा रही है कि अगर कोई चेंज हो जाता है तो क्या करना है। तो दोस्तों देखिए, clause 8.2.4 changes to requirement of product and services. इस चीज़ को समझिए। पहले बात हुई कम्युनिकेशन की, फिर requirement पता करने की, उसके बाद रिव्यू हो गया। अब बात यह है कि यदि किसी तरह का कोई चेंज हो गया requirement में, जैसे हमने बात कही कि पहले कहा कि 50 पीस बनने हैं प्रतिदिन पर डे, वो बाद में कह दिया नहीं सिर्फ 25 पीस बनेंगे। अगर कोई चेंजेस हो जाता है, ठीक है, ये 50 पीस की बात कॉन्ट्रैक्ट में फाइनल हो गई, आपने रिव्यू कर लिया, सब कुछ हो गया, डन हो गया, सब कमिटमेंट हो गया, सब कुछ हो गया। बाद में कोई चेंज हो गया, काम चालू हो चुका है, प्रोडक्शन शुरू हो चुका है, सारे रिकॉर्ड बनने शुरू हो चुके हैं, सब कुछ शुरू हो चुका है, ठीक है, रिव्यू हो गया, कमिटमेंट हो गया, सब ऑर्डर वॉर्डर सब मिल गए, सब कुछ हो चुका है, प्रोडक्शन स्टार्ट। अब ये चीज़ चल रही थी, आपसे कह दिया गया कॉन्ट्रैक्ट में 50 पीस बनाना है, एक दिन बने, 2 दिन बने, 3 दिन बने, एक हफ्ता बने, 2 महीना, एक महीना बने, 2 महीना बने। इसके बाद requirement जो थी वो चेंज हो गई। चेंज इस फॉर्म में भी हो सकती है कि क्वांटिटी जो है वो चेंज कर दी गई, 50 से 25 कर दिया गया, या ये हो सकता है कि जो ड्राइंग है वो चेंज हो गई, ठीक है, या डिज़ाइन जो है वो चेंज हो गई, ठीक है। यानी कॉन्ट्रैक्ट या ऑर्डर में जो बातें पहले कही गई थी उनमें कोई चेंजेस आ गया, जिसमें हमने रिक्वायरमेंट्स की बातें कही थी उनमें अगर कोई चेंज आ गया तो आपको क्या करना है, इस क्लॉज में ये बात बताई गई है। तो सबसे पहले तो आपको ये करना है कि जो भी अमेंडेड डॉक्यूमेंट होगा, जो भी डॉक्यूमेंट उससे जुड़ा हुआ है, जो भी डॉक्यूमेंटेड इंफॉर्मेशन जुड़ी हुई है, उसे आपको अमेंड करना है, उसमें आपको अमेंडमेंट करने की जरूरत है, अमेंडमेंट आपको करना है, ठीक है। तो आपको डॉक्यूमेंट अमेंडमेंट फॉर्म एक तैयार करना होगा और उसके बेसिस पर आप डॉक्यूमेंट अमेंड करेंगे अपना, यानी जो पहले था वो क्या था और अब जो नया बना है वो क्या बना है। यानी पहले अगर मुझसे कहा गया था कि जो डिज़ाइन होगी वो कुछ और होगी, ठीक है, और अब मुझे पता चला कि अब जो डिज़ाइन है वो कुछ और है, तो मैं बताऊंगा कि पहले डिज़ाइन कुछ ऐसी थी और अब डिज़ाइन जो है वो कुछ ऐसी हो चुकी है। यानी अमेंड करना होगा जो भी जुड़ा हुआ डॉक्यूमेंट है उसे।
ठीक है, इसके बाद पहली चीज़ तो आपको ये करनी होगी। और दूसरी चीज़ ये है कि जो भी पर्सन इससे जुड़ा हुआ है, जो भी बंदा इस काम को कर रहा है, उसे भी बताना होगा कि ऐसे ऐसे चेंजेस हो चुके हैं। यानी आपको मान लीजिए सपोज पहले डिज़ाइन कुछ और थी, ठीक है, पहले आपको ये साइज़ का पेन बनाना था, अब बात कह दी गई कि आप इसका साइज़ जो है ये बढ़ जाएगा, थोड़ा साइज़ इसका बढ़ाना है, ठीक है। तो जिस कागज़ में पहले ये लिखा हुआ था कि साइज़ इतना होगा, उस कागज़ को आपने अमेंड किया और एक नए कागज़ पे उसे बताया कि हमने डॉक्यूमेंट अमेंड कर लिया है और अब साइज़ जो है ये बढ़ चुका है, ठीक है। तो एक चीज़ तो आपको ये करना है। दूसरा, जो बंदा इस पेन को बना रहा है, ठीक है, जो इस पेन को बनाने के लिए मशीन को सेट कर रहा है, या जो भी इससे जुड़े हुए लोग हैं टॉप से लेके बॉटम तक, उन सभी को इसको लेके इन्फॉर्म आपको कर देना है। जो भी कंसर्न लोग हैं, जो इस मशीन की सेटिंग लगाने वाला है या जो भी कंसर्न पर्सन है, उसे आप बताएंगे, उसे भी इस चीज़ की इंफॉर्मेशन दी जाएगी कि अब चेंजेस हो चुके हैं, ये आपको काम करना है in case of any changes. तो ये बात आपको ये क्लॉज कहता है। तो 8.2 जो क्लॉज है वो यहाँ कंप्लीट होता है। तो आज के video में हमारा इतना ही हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और जैसे हमने कहा कमेंट करिए, हमें भी इन्फॉर्मेशन मिलती है कि आप क्या चाहते हैं। और तो आज के लिए हमारा वीडियो इतना ही। अगले वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए thank you very much.